सब्सक्राइब करिए टेकियासेट यूट्यूब चैनल को साथ में लगा बेल ऐकन को भी प्रेस करिए तक कि आपको मिले मेरे वीडियो के ब्रेट सबसे पहले देखते के लिए हेलो काईज वेलकम टूटेकियासेट यूट्यूब चैनल और गाईज आज की स्टीव में हम करने वाले यहां पर स्पीड टेस्ट बिट्वीन शामी रेडिमी नोट फाइव एंड शामी रेडिमी नोट फॉर और क्योंके यहां पर दोनीफोन में आपको सेम प्रोसेसर मिलता अब दोनीफोन में सेम मिलता है अडिनो का 506 और यहां पर रैम और स्टोइज जो मेरे पास है दोनीफोन में प्लस फॉर जीवी प्लस फॉर जीवेला मॉडल है विने सचा के क्यों ना आपको लोगों को स्पीड टेस्ट बता दू और देख लेते हैं यहां पर दोनीफोन म मेरे पास है वह फॉर जीवी फॉर जीवेले मॉडल है तो यहां पर जो कंपैरिजन वह फैर रहने वाला है और यहां पर एक और चीज़ आपको बता दू यहां पर दोनीफोनीफोन मैंने रैम क्लियर करके रखा हूँ ताकि यह बिलकुल फैर कंपैरिजन रहे तो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं करते हैं करते हैं तो गाइस यह था रहम दोनों फोन का यहां पर स्पीड टेस्ट और दोनों इस फोन बहुत अच्छी तरीके से यहां पर परफॉर्म करें यहां पर यह स्लाइटली थोड़ा अगर था नोट फाइव एस नोट फॉर से बट गाइस मैं आपको एक चीज बता दू यहां पर जो जादा चेंजेज नहीं हुआ है एस कंपेर्ट तो स्पीड और अभी आप देख लेते हैं यहां पर रेम मैनेजमेंट देख लेता है यहां पर कौन से डिवाइस में आपको रेम मैनेजमेंट बढ़िया मिलता है कि अब आप कि अब आप कि अबते हैं कि अब आप कि अब आप मलेख तो यह था RAM management RAM management में सारे के सारे application इन memory तर दोने ही फुन में तो यहां पर अगर आप 4GB आले model लेते हो तो यहां पर आपको बहुत ही बढ़िया RAM management देखने को मिल जाएगा और Redmi Note 4 भी यहां पर पहले के कमतारीजन में यहां पर RAM management बहुत ही बढ़िया हो गया है तो यहां पर आ RAM management as well as speed बहुत ही बढ़िया देखने को मिलेगी अगर आप बात कर तो दोने ही में कौन सा विनार है तो गाइस दोने ही फोन में यहां पर सेम तो सेम पर्फॉर्मेंस और सेम तो सेम में आपको देखने को मिल जाएगा और आपको वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपक अगरे किसी वीडियो में जब तक के लिए थैंक्यों